दरभंगा से नई दिल्ली जाने वाली ये ट्रेन है और इसके जनरल बर्थ का ये हाल है। यहाँ पर लोगों की बेतहाशा भीड़ आपको नजर आएगी। तमाम जो इंतजामात रेलवे की तरफ से किए गए हैं, सभी इंतजामात जो हैं वो धरे के धरे यहाँ नजर आ रहे हैं। ये देखिए किस तरीके से लोग जो हैं वो ट्रेन की खिड़कियों से एक दूसरे के ऊपर पैर रखते हुए चढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। सीधी तस्वीर अगर जूम करके आपको दिखाए मेरे कैमरा पर्सन, भारी भीड़ जो है यहाँ पर आपको नजर आएगी। तमाम जो लोग हैं वो किसी भी तरीके से ट्रेन के अंदर घुसना चाहते हैं। रेलवे के जो अधिकारी हैं, जो आरपीएफ के जवान हैं, वो लगातार सीटियां बजाए जा रहे हैं। बहुत भीड़ है, भारी भीड़ है।
हाँ भाई, यहाँ भीड़ ही नहीं, पुलिस वाले भी मारते हैं आदमियों को, डंडा पर डंडा कहे जाने के बावजूद भी
हाँ, कैसे घुसेगा ट्रेन में, इतनी भीड़ है।
इतनी भीड़ है, यही हो रही, पुलिस वाले भी डंडा मार रहे हैं।
किस तरीके से यहाँ पर तमाम जो लोग हैं, मैं कैमरा पर्सन राहुल से भी कहूंगा अगर वो थोड़ा आगे बढ़कर भी दिखाएं तस्वीरें, किस तरीके से लोगों के लिए यहाँ पर प्राथमिकता है कि केवल और केवल वो ट्रेनों में घुसे लोग जो यहाँ पर। आपको भी इसी ट्रेन में जाना है क्या?
नहीं मिला है, नहीं मिला है, इतना भीड़ है तो।
मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट राहुल से कहूंगा कि वो तस्वीरों को जरा जूम करके खोल करके दिखाएं और हम थोड़ा अंदर भी आने की कोशिश करेंगे और दिखाएंगे आपको किस तरीके से इंतजामात जो है वो यहाँ पर सारे धरे के धरे रह गए हैं जब लोगों की भीड़ ट्रेन में अंदर घुसने को लेकर है। भैया इसी ट्रेन में चढ़िएगा, कहाँ तक जाना है?
हाजीपुर तक जाना है।
हाजीपुर तक। कैसे चढ़ेगा, जगह तो है नहीं ट्रेन में।
कैसे होते जाना ही नहीं पड़ेगा जी।
कैसे कैसे चढ़िएगा अंदर?
क्या करें,
अंदर जान चोट तोट लग गया, कैसे चढ़िएगा भाई?
कैसो दिक्कत सिक्कत चढ़ना।
तो देखिए लोगों को जो है वो परवाह नहीं है, लोगों को अपने जान की परवाह नहीं है। देखिए अंदर देखिए, मैं आपको तस्वीरें अगर दिखाऊं किस तरीके से लोग जो है वो यहाँ पर हैं। आरपीएफ के जवान भी जो है वो नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन भीड़ इतनी बेतहाशा है। लोगों को देखिए किस तरीके से जो बैग है वो फेंक रहे हैं। इसके बाद अंदर घुसने की कोशिश, यहाँ आरपीएफ के भी जवान जो है वो कंट्रोल करने की लगातार कवायद कर रहे हैं, लेकिन लोग जो है यहाँ मानते हुए नजर नहीं आ रहे हैं।
इसका बाद कितना बजे है? कितना बजे?
और जिस तरीके से यहाँ पे हालात नजर आ रहे हैं, तमाम जो रेलवे के दावे थे इंतजाम को लेकर, वो तमाम दावे जो हैं वो धता नजर आए हैं।
अरे मेरी साहब, इसका बाद कितना बजे है?
इसके बाद कौन सी ट्रेन, कहाँ जाना है?
दरभंगा वाला।
दरभंगा जाना है। देखिए तस्वीरें लगातार, कहाँ जाइएगा?
दरभंगा।
दरभंगा। कैसे चढ़ेगा ट्रेन में?
वही तो नहीं मालूम है कैसे चढ़ेंगे।
कैसे कैसे चढ़ेगा भाई ट्रेन में, जगह ही नहीं है।
वही ना, बहुत भीड़ है ना, बहुत भीड़ है।
हा? सामान इतना लाद के ले जा रहा है, घुसिएगा कैसे?
वही तो नहीं मालूम।
क्या करें, फेस्टिवल का क्रेज चढ़ा हुआ है।
हाँ,
हाँ, इसीलिए जाना जरूरी है।
छठ में घर पहुंचना है।
हाँ बिल्कुल।
देखिए छठ में घर पहुंचना है, कहाँ कहाँ जाना है, कैसे कौन से ट्रेन में जाना है, घुसेगा कैसे अंदर?
हाजीपुर जाना है, यही बिहार से कैसे भी चले जाएंगे सर।
कैसे भी चले जाएंगे। देखिए लोगों का कहना है कैसे भी करके चले जाएंगे। और तस्वीरें मैं आपको लगातार दिखा रहा हूं, जो लोग हैं वहां पर सामान लिए हुए सीधा और सीधा किसी भी तरीके से अंदर घुसना चाह रहे हैं। और धीरे धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं। देखिए जहां तक आपको तस्वीरें मैं कहूंगा अपने वीडियो जर्नलिस्ट राहुल से लगातार दिखाते रहे, लोग जो हैं वो कैसे घुसेगा ट्रेन में भाई?
कैसे घुसेंगे जैसे घुस रहे हैं।
कैसे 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 घुसेगा ट्रेन में? देखिए लोग जो है अंदर घुसने की और सामान, चूंकि छठ पर्व में लोग जो हैं वो यहाँ पर घुसना चाहते हैं। आरपीएफ जो है यहाँ पर स्थिति को नियंत्रित करने में लगातार लगा हुआ है। अनाउंसमेंट जो है वो लगातार की जा रही है। चलिए लाइन से देखिए लगातार अनाउंसमेंट जो है वो की जा रही है। और यहाँ से ये तो जनरल डिब्बा था, अब यहाँ से देखिए ये वो आरक्षित डिब्बा है S1, और इसमें भी देखिए लोग जो है किस तरीके से सीढ़ियों के खिड़कियों के रास्ते किसी भी तरीके से आगे जनरल डिब्बा ये S1, यहाँ से रिजर्व्ड टिकट वाले लोग ही घुसते हैं, लेकिन यहाँ भी लोग जो हैं जिनकी टिकट है वो अंदर नहीं घुस पा रहे हैं। लोगों से बात करेंगे, कहाँ कहाँ तक जाना है, कहाँ तक जाइएगा?
दरभंगा, दरभंगा तक
हाँ? सब लोग अंदर घुस गए।
मेरा टिकट मुझे अंदर नहीं जाने दे रहे हैं।
ठीक, क्या चीज?
मेरे पास टिकट भी है रिजर्वेशन का, अंदर नहीं जा पा रहा हूँ मैं तो।
टिकट है, लोग घुस नहीं पा रहे हैं। क्या हुआ, क्या हुआ?
बच्चा खो गया।
बस देखिए देखिए यहाँ पे बच्चे भी खो गए हैं। क्या नाम है आपका?
अजय अजय अजय।
अंदर ट्रेन में इसके माता पिता जो हैं वो नहीं मिल रहे हैं। इन बच्चे को हम पुलिस कर्मी तक सौंपेंगे और उसके बाद हम लगातार आपको तस्वीरें मैं राहुल से कहूंगा दिखाते रहे। आरपीएफ के पास हम इस बच्चे को पहले सौंप देते हैं, क्योंकि देखिए भीड़ इतनी बेतहाशा है कि यहाँ पर तस्वीरें जो हैं वो आप देखिए और समझिए। सर ये बच्चा खो गया है, इसको पहले लीजिए अंदर, ये लीजिए पहले ये बच्चा देखिए, इसके माता पिता यहाँ बच्चे के मिल गए हैं। देखिए देखिए, एक मिनट एक मिनट, ये एक मिनट सुनिए, ये आपका बच्चा है, इधर आइए। आप अंदर घुस गई, बच्चा छूट गया,
बच्चा बारी दरिया से रो रहा है।
अंदर लीजिए बच्चे को, अंदर लीजिए बच्चे को, अंदर लीजिए। देखिए यहाँ पर बच्चे को सकुशल ट्रेन में चढ़ाने भी एक चुनौती है क्योंकि भीड़ इतनी ज्यादा। आइए आइए इधर से ले, इधर, हाँ अंदर, यहाँ से कहाँ से चढ़ाइएगा भाई, जगह नहीं है, बाहर गेट से लीजिए। देखिए भीड़,
इतना भीड़ है, अभी हम लोग जाएंगे वहाँ छपरा जिला तक, समझे, बहुत ज़्यादा भीड़ है।
हाँ देखिए देखिए ये तस्वीरें, ये देखिए ये एक ये देखिए ये एक इमरजेंसी एग्जिट है, लेकिन ये इमरजेंसी एग्जिट जो है अब वो ट्रेन में एंट्री एग्जिट हो चुकी है। यहाँ से लोग अंदर किस तरीके से घुस रहे हैं उसकी तस्वीरें आप देखिए। ये छठ में जाने के लिए लोग किस तरीके से, भाई चोट तोट लग जाएगी, कैसे घुस रहे हो?
भाई क्या करूं सर, ये छठ पूजा का भीड़ है सर, ये छठ पूजा का भीड़ है सर।
हाँ क्या चीज क्या है? छठ पूजा का भीड़ है।
जी जी।
देखिए ये जिस आपातकालीन खिड़की जो है उस आपातकालीन खिड़की को लोगों ने एंट्री के लिए इस्तेमाल कर लिया है। आरपीएफ भी यहाँ पर कुछ नहीं कर पा रही क्योंकि भीड़ अनियंत्रित है और इसीलिए हर बार कहा जाता है कि छठ की भीड़ के आगे रेलवे के तमाम इंतजामात जो हैं वो धरे के धरे रह जाते हैं। जितने भी आपको यहाँ पर इमरजेंसी एग्जिट मिलेंगे, ये तमाम इमरजेंसी एग्जिट्स जो हैं, ये तमाम इमरजेंसी विंडो जो है, सिर्फ और सिर्फ ट्रेनों में अंदर घुसने के अब रास्ते बन चुके हैं। अंदर की तस्वीरें अगर आप देख पा रहे हैं सीधी इस वक्त आपको वीडियो जर्नलिस्ट राहुल, क्या हुआ, क्या
जिसका रिजर्वेशन है, बर्थ है, वो तो चढ़ नहीं पा रहे हैं।
हाँ,
जनरल वाले सारा भरा हुआ है इसके अंदर।
अच्छा, देखिए लोगों की शिकायतें हैं, लोगों की शिकायतें हैं।
फिर भी बोलते रेलवे घाटे में घाटे।
टिकट है आपकी? कौन से बर्थ, कौन से कोच में?
टिकट है भैया, बर्थ है, S2 में है, 2 नंबर सीट है।
S2 में, तो अंदर नहीं घुस पा रहे हैं।
अंदर तो घुस गए, बड़ा मुश्किल से घुसा पाए हम।
अच्छा, देखिए देखिए अंदर लोगों की जिनकी टिकटें आरक्षित हैं वो यहाँ पर किस तरीके से अंदर नहीं घुस पा रहे हैं, उसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं।
हाँ, सारा जनरल वाला भरा हुआ है।
और S2 से अब हम S3 की तरफ आगे अगर बढ़े तो यहाँ भी देखिए नज़ारा वही है। और ये जनरल कोच नहीं है, कोई टीटी आपको दूर दूर तक नजर नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो ट्रेन है ये अभी आरपीएफ के हवाले कर दी गई है। क्या टीटी है ट्रेन में?
नहीं, एक भी नहीं अभी,
जिसका सीट है वो नहीं घुस पा रहा है।
कोई भी नहीं घुस पा रहा, हम सब खड़ा है, साइड में खड़ा है।
हाँ, टिकट है आपका? हाँ, कौन सा कोच में?
S4 में।
S4 में। देखिए टीटी नहीं है क्योंकि अब ये पूरा ट्रेन एक तरीके से प्रत्युष आरपीएफ के हवाले है, लेकिन आरपीएफ लोगों को गेट के अंदर भी नहीं घुसाने के लिए संघर्ष कर रही है। देखिए महिलाएं किस तरीके से, ये देखिए बच्चे किस तरीके से अंदर जो है ठेले जा रहे हैं, बोरे बिस्तर की तरह लोग जो है किसी तरीके से घुस जाना चाहते हैं। बुजुर्ग है, बच्चे हैं, महिलाएं हैं, औरत हैं, सब जो है वो ट्रेन में किसी भी तरीके से पहुंचने के लिए घुस जाना चाहते हैं। कहाँ तक जाना है?
दरभंगा।
दरभंगा। मतलब कल सुबह शाम तक पहुंच।
हाँ जी, हाँ।
हाँ, कैसे पहुंचेगा, कैसे जाएगा? पंखा तंखा चल रहा है? हाँ?
नहीं, इसका कोई अंत नहीं लग रहा है।
कोई अंतर नहीं लग रहा। देखिए लोग कह रहे हैं बैठ तो गए हैं, पर इस संघर्ष भरे सफर की अभी तो शुरुआत हुई नहीं है। देखिए किस तरीके से इमरजेंसी विंडो से लोग ऐसे ठेल ठूल के अंदर घुस रहे हैं। चोट चाट लग गया तो
अब जाना तो है जरूर।